Eye flu या कंजंक्टिवाइटिस क्या है? इसके कारण, लक्षण, उपचार और रोकथाम के सुझाव के बारे में हम बात करेंगे। ये बारिश के मौसम में ज़्यादा होता है। यह एक बीमारी है जो किसी भी व्यक्ति को हो सकती है। कंजक्टिवाइटिस या आई फ्लू या पिंक आई के नाम से जाना जाता है। कंजंक्टिवा का मतलब सूजन होता है, जो हमारी आंख के सफ़ेद भाग और पलक के अंदर को कवर करने वाली एक पतली नाजुक झिल्ली होती है। कंजंक्टिवाइटिस के लक्षण आंखें लाल होना, आंखों में खुजली होना, आंखों से धुंधला दिखाई देना, आंखों से पानी आना, आंखों में दर्द होना। शुरुआत में ये लक्षण एक आंख में नजर आते हैं। आंखों से हरा या सफ़ेद दाग से पलकें चिपकना एक बड़ा लक्षण है। बैक्टीरिया, वायरस, एलर्जी या जलन पैदा करने वाले एलिमेंट्स के कारण हो सकते हैं। बैक्टीरिया से होने वाले कारण बैक्टीरियल कंजंक्टिवाइटिस स्टेफिलोकोकस ऑरियस या स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया बैक्टीरिया के कारण होता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होने पर आंखों से पीले या हरे रंग का गाढ़ा स्राव होता है। वायरस से होने वाले कारण ये वायरस के कारण होता है, जैसे एडेनोवायरस, हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस या वैरिसेला जोस्टर वायरस। एलर्जी से होने वाले कारण एलर्जिक कंजंक्टिवाइटिस एलर्जी के कारण होता है, जैसे परागकण, धूल के कण या पालतू जानवरों की रूसी। जलन पैदा करने वाले तत्व से होने वाले कारण फ्लू या कंजंक्टिवाइटिस के लक्षण जैसे लालिमा, खुजली, आंखों में चिपचिपापन और सूजी हुई पलकें, ये सभी लक्षण दिख सकते हैं। वायरल इन्फेक्शन होने पर दवा या आई ड्रॉप से तुरंत राहत नहीं मिलती है, लेकिन लक्षण कम होने में एक दो सप्ताह लग जाते हैं। अगर आपको कंजंक्टिवाइटिस हो गया है तो इन बातों का ध्यान दें। अपने हाथों को साफ सुथरा रखें, आंखों को बार बार छूने से बचें। इससे वायरस या बैक्टीरिया तेजी से फैल सकते हैं। कंजंक्टिवाइटिस या आई फ्लू। घरेलू इलाज, गुलाब जल। गुलाब के जल की दो बूंद आंखों में लगाएं और इसे रोजाना दिन में दो बार करने से कंजंक्टिवाइटिस की समस्या खत्म हो सकती है। शहद और पानी। एक ग्लास पानी में दो चम्मच शहद मिलाकर उस पानी को अपनी होंठों से तेज झटके के साथ खुली आंखों में मारे। इससे आंखों का इन्फेक्शन दूर हो जाता है। हल्दी और आधा ग्लास गुनगुना पानी को मिला दे और रुई की मदद से आंखें साफ करें। आलू को अच्छे से पतले पिज्जा में काट ले। रात में सोने से पहले उस कटे हुए आलू को अपनी आंखों के ऊपर 10 मिनट तक लगाएं। इसके इस्तेमाल से आंखों का इन्फेक्शन ठीक हो सकता है।